Hello everyone, welcome to Jas Jas World. So आज के वीडियो में हम मैरीगोल्ड के बारे में बात नहीं करने जा रहे हैं। आज हम बात करेंगे टमाटर के बारे में। सो, अगर आप चाहते हैं कि आपके प्लांट पर आने वाला हर फूल जो है वो टमाटर में कन्वर्ट हो, टमाटर बन जाए, तो इसके लिए हम क्या करें? सो, बहुत बार ये समस्या आती है कि टमाटर के पौधे पर फूल तो आते हैं लेकिन वो टमाटर में कन्वर्ट नहीं होते और वो झड़ जाते हैं। सो, इसका क्या हल है, आज इस वीडियो में हम इस विषय पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो फूल गिरने का एक कारण तो ओवर वाटरिंग भी होता है और मिट्टी अच्छी ना हो, पोषक तत्वों से भरपूर ना हो, तब भी फूल गिरने की समस्या आती है। लेकिन मिट्टी अच्छी बनाएंगे और पानी आप ठीक मात्रा में देंगे तो भी ये समस्या आ रही है, तब उसका कारण होता है पॉलिनेशन का ना होना। तो जो टमाटर के फूल हैं आ, ये इसमें मेल और फीमेल पार्ट एक ही फ्लावर में होते हैं और आमतौर पर इसमें सेल्फ पॉलिनेशन अपने आप हो जाती है। तेज़ हवा से जब टहनियाँ हिलती हैं या वाइब्रेट करती हैं तब इसमें पॉलिनेशन हो जाती है, या अगर पॉलिनेटर्स या कोई कीट पतंगे आकर बैठते हैं तब भी ये प्रक्रिया पूरी हो जाती है। लेकिन अगर आपके यहाँ पर आ, हवा बिल्कुल नहीं है, हवा बंद है, बिल्कुल चल नहीं रही और कोई कीट पतंगे या पॉलिनेटर्स भी नहीं आ रहे, तब आप ये फूल पॉलिनेट नहीं हो पाते और गिर जाते हैं। तो ऐसे में एक सिंपल सा ट्रिक है, वो है हैंड पॉलिनेशन। तो ब्रश हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये फूल आप देखिए बहुत छोटे से हैं। सो आपने सिंपली क्या करना है कि जहाँ भी फूल लगे हैं आपने उस टहनी को इस तरह से टैप कर देना है, सिंपली एक वाइब्रेशन, तो इससे फूल जो है वो पॉलिनेट हो जाएगा। आप सिंपली इसको हल्का सा हिला भी सकते हैं टहनी को, तो इससे भी पॉलिनेशन जो है पॉलिन वो कंप्लीट हो जाएगी। तो जहाँ भी आपको नए फूल निकले दिखें और इस तरह से खिले हुए दिखें तो आप उसको हल्के से इस तरह से टैप कर दीजिए या टहनी को इस तरह से हिला दीजिए। तो उसके बाद आपके प्लांट्स में से एक भी फूल गिरेगा नहीं और हर फूल जो है वो फ्रूट में कन्वर्ट होगा इस तरह से। सो आप भी ये ट्रिक अपनाइए और अपने टमाटर के प्लांट्स पर भरपूर मात्रा में टमाटर हासिल करिए।
सो होप के वीडियो अच्छा लगा होगा। हाँ, वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्त मित्रों के साथ इसे शेयर भी ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी ज़रूर दें और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।